पूरे पाली साहित्य में जो भग्नवान बुद्ध ने बोला या उसके बाद में जिन लोगों ने वो लिखा या उसकी अर्थ को लिखा या अपने अर्थ को लिखा या अपनी कथाओं को लिखा या गाथाओं को अपने हिसाथ से लिखा मगर पूरे पाली साहित्य में पूरे बुद्ध के साहित्य में जो लिखा है उसमें एक बात बहुत प्रिमुख है कि पूरे साहित्य में कहीं आज के समय जो जातियां चलती है काश्ट सिस्टम चलता है भारत में उसका कहीं कोई जिक्र नहीं है सिर्फ दो तरह के लोगों का जिक्र है एक समण और एक वमन समण यानि भारत के लोग जो काले होते थे जो समण भी जिनको बोला जा जाता था यानि कि सैवन सैवन का मतलब है रंगीन लोग जिनमें रंग था जिनकी काया जिनकी स्किन गोल्डन कलर की, सुनहरी कलर की सौन याने के हिरन जैसे रंकी या गेहु जैसे रंकी या उगते हुए सूरज जैसे रंकी या जो खेद में बाली होती हैं जब पकती हैं उस जैसे रंकी होती है उसको पाली में सुवन कहा है बाद में इसको संस्काइट भासा में सुवन करके बोला गया है और जिन मनुस्यों का रंग नहीं होता था, जिन व्यक्तियों का रंग नहीं होता था सफेद होते थे, बिल्गुल रंग हीन होते थे उनको बोल थे एवन एवन का बाद में संस्काइट करके एवन बना वन माने जो पाली के अंदर होता है वो होता है रंग यानि कलर कलर को वन बोलते हैं जैसे हरित वन, हरे रंग का, लोहित वन यानि खुं जैसे रंग का सेत वन यानि सफेद रंग का, कणे वन यानि काले रंग का या पीत वन यानि पीले रंग का तो रंग को वन बोते हैं और वन को संस्कायद भासा में वन बोते हैं पूरे पाली साहित्य के अंदर दो नसनों का जिक्र है समन और वमन तब तक ना कहीं सुद्ध का या शुद्ध का या शुद्र का जिक्र है नहीं कहीं कोई छत्रियका क्योंकि खेती है तो सारे लोग थे ही पाली के अंदर वैसे भी छे सब्द होता नहीं पाली के अंदर स्रेशब्द भी होता नहीं क्योंकि शे नहीं होता